आज की Recipe को देखने के बाद मैं गारंटी के साथ आपको कह सकती हूँ कि आप इस वीडियो को देखने के बाद इसे बनाए बगैर खुद को रोक नहीं पाएंगे। एकदम हेल्दी, एकदम टेस्टी ये Recipe बनकर तैयार होने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। तो सबसे पहले एक जार में हम लेंगे एक एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार से पाँच कली लहसुन की ले लेंगे और दो बड़ा चम्मच यहाँ पे मैंने साबुत धनिया लिया है और एक छोटा चम्मच साबुत लेंगे जीरा और दो छोटी इलायची और तीन से चार लौंग, एक बड़ी इलायची, थोड़े से दालचीनी के टुकड़े और इसे पानी डाल करके हमें पीस लेना है। तो लीजिए खुशबूदार मसाला हमारा तैयार है। अब यहाँ पे एक पैन में हमने तेल गरम किया है दो चम्मच और इसमें एक तेज पत्ता को तोड़ करके ऐड करेंगे, एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे और बढ़िया से इसे तिड़कने देंगे। अब यहाँ पे मैंने एक बड़ी साइज़ का प्याज लिया है जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। अब यहाँ पे हाई फ्लेम पे मैंने इसे भून लिया है। तो प्याज का कलर चेंज होने के बाद हमें इसमें जो मसाले हमने पीस के रखे थे ना, उसे हमें इसमें ऐड कर देना है और लो फ्लेम पे हमें इसे भून लेना है। तो इससे पहले हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। तो एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच नॉर्मल मिर्च और इसके बाद यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी। अब इसे अच्छे से मिलाने के बाद लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए हमें इसे पका लेना है। तो लीजिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं, बढ़िया से ऑयल सेपरेट हो गया है। अब इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे। तो एक बड़े साइज़ का टमाटर था जिसे मैंने इस तरीके से पीस करके ऐड कर दिया है और अब इसमें थोड़ा सा पानी और स्वाद के अनुसार नमक डाल करके अब टमाटर को हमें अच्छे से भून लेना है। तो लो फ्लेम पे ही हमें सारी प्रोसेस करनी है। तो यहाँ पे मैंने लो फ्लेम पे इसे चार से पाँच मिनट के लिए बढ़िया से भून लिया है। तो आप देख सकते हैं मसाले का टेक्सचर जो है वो बिल्कुल बदल चुका है। तो इसी तरीके का टेक्सचर हमें चाहिए। अब यहाँ पे हमने एक गिलास पानी ऐड कर देना है। मतलब बड़े वाले गिलास से मैंने ऐड किया है तो तकरीबन आधा लीटर के करीब है यहाँ पे। और अब इसे उबलने देंगे। अब साइड में हम ले लेंगे यहाँ पे moong dal. तो ये साबुत वाली moong dal है, हरी वाली। इसे मैंने चार घंटे के लिए पहले फुला दिया था। अब इसके बाद इसे मिक्सर ग्राइंडर में हम इस तरीके से ट्रांसफ़र कर देंगे और इसका हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। उससे पहले हम इसमें डालेंगे चार से पाँच हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा और इस साथ ही साथ लहसुन। अगर आप लहसुन नहीं खाते होंगे या फिर प्याज नहीं खाते होंगे तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो लीजिए इसे हमें पीस लेना है थोड़ा सा पानी ऐड करके। बहुत ज़्यादा पतला इसे हमें नहीं बनाना है और इसका जो पेस्ट है वो थोड़ा सा थिक होना चाहिए। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अब इसमें से एक से डेढ़ चम्मच के करीब हमें जो बैटर है उसमें से थोड़ा सा निकाल लेना है। इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। तो यहाँ पे बैटर पे हम ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार नमक। ध्यान रहे मसाले में भी हमने नमक ऐड किया है, इसलिए हमें थोड़ा सा ही नमक ऐड करना है। अब जो हमने एक से डेढ़ चम्मच के करीब moong dal निकाली थी ना, उसे हमें मसाले में इस तरीके से ऐड कर देना है और मसाले को अच्छे से हमें बॉयल आने तक पका लेना है। तो देखिए मसाले में बढ़िया से बॉयल आने लगा है। तो अब जो हमने moong dal को पीस के रखा था ना, उसकी हमें इस तरीके से छोटी-छोटी बड़ियाँ काट लेनी है। तो ये देखिए इस तरीके से। तो इन केस अगर आपके हाथ जल रहे हैं भाप की वजह से, तो आप इस तरीके का कोई मैशर ले लें या फिर चम्मच की मदद से आप इसे सेट कर लें और इस तरीके से बस इसमें ऐड कर दें। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है, आपको बनाने में बहुत मज़ा आएगा। तो ध्यान रहे जब बड़ियों को आप ऐड करें तो पानी में उबाल आना चाहिए, मतलब कंटिन्यू पानी उबलना चाहिए, तभी जो हमारी बड़ियाँ हैं वो नीचे जा कर के फैलेंगी नहीं, ये अपना शेप ले लेंगी। तो आप देख सकते हैं बढ़िया से हमारी जो बड़ी है वो तैयार हो गई है। इसे भी हमें पाँच से सात मिनट उबलने देना है। बड़ियाँ जब तक पक जाएं तब तक हमें इसे पका लेना है और इसके बाद थोड़ा सा धनिया डाल करके इसे हम उतार लेंगे। तो ये देखिए बढ़िया सा हमारा ये Recipe बनके तैयार है moong dal की, बहुत ही मज़ेदार सी Recipe, हेल्दी सी Recipe. तो I hope आज की Recipe आपको अच्छी लगी होगी। अगर Recipe अच्छी लगी तो अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।